हेलो फ्रेंट्स इस वीडियो का सवाल है find mean proportional between 21 and 84 हमें करना क्या है कि 21 और 84 के बीच का जो mean proportional है उसी को find करना है ठीक है तो यहां पर हम लेट करेंगे कि जो mean proportional है वो x है तो let x be mean proportional between 21 and 84 ठीक है यहां पर हमने क्या लेट किया कि जो x है वो 21 और 84 का mean proportional है ठीक है अब यह बीच का mean proportional है तो यह सहीं क्या है यह 21 और 84 है यह प्रोपोर्शनल में होगा तो हैंस 21 कमा एक्स और 84 और इन प्रोपोर्शनल अब यह प्रोपोर्शनल में होगा तो यहां पर देखें इसको कैसे लिखेंगे 21 ratio x और यह proportionality sign है जाएगी यहां पर एक्स रेशियो 84 ठीक है इसको solve करेंगे तो ब्रोप suddenly और यह एक्स अबन में 84 आजाएगा इसको इजाएंगा इसको जाएगा तो यहां पर यहáis एक्स ंब फैक्तराइज करेंगे 84 उन मुझत फैक्टराइज करते हैं तो यह उन इसको फैक्तराइज करते कर ला किहाएं enormously इन टू में इसको फैक्त टोएल और सेवन चाएल ज़ा-टी-फैक्त पर बनाना तो 3 का यहां से यहां पेर बन जाएगा तो एक 3 बाहर एक 7 का 7 से और 2 का 2 से तो x is equal to यहां से 3 बाहर होगा 7 बाहर होगा और 2 बाहर हो तो x is equal to यहां पर हमें प्राफ्थ होगा 42 यानि कि जो mean proportional था between 21 and 84 वो 42